नमस्कार दोस्तों, अब हम आज की ELECTRICAL OBJECTIVE QUESTION शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज का पहला क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या है देखो, आज का पहला क्वेश्चन है what is the value of peak factor. जो हमारा एसी होता है उसका पीक फैक्टर का वैल्यू ये चार ऑप्शन में से कौन सा है? Zero point seven zero seven है, या zero point six three seven है, या वन पॉइंट वन वन है, या one point four one four है। तो इसका आंसर होगा जो हमारा एसी का पीक फैक्टर होता है उसका वैल्यू होता है one point four one four. Option number four is the correct answer. तो कैसे होता है देखो, जो एसी का पीक फैक्टर होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है ना, फॉर्मूला होता है maximum value divide by R M S value, means root mean square value होता है उसका फॉर्मूला। तो उसके बाद देखो मैक्सिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू हो गया। उसके बाद ये जो आर एम एस वैल्यू है इसका फॉर्मूला क्या है ना, आर एम एस वैल्यू का फॉर्मूला है zero point seven zero seven into maximum value होता है आर एम एस वैल्यू का फॉर्मूला। तो ये ऊपर का जो मैक्सिमम वैल्यू है और नीचे का मैक्सिमम वैल्यू आपस में कैंसिल होते हैं। कैंसिल होने के बाद क्या रहता है ना, कैंसिल होने के बाद रहता है one divide by zero point seven zero seven होता है। और ये जो one divide by zero point seven zero seven है इसका वैल्यू कितना होता है ना, इसका वैल्यू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर इसका वैल्यू होता है। तो इसीलिए जो एसी का जो पीक फैक्टर होता है उसका वैल्यू क्या होता है ना, one point four one four. Option number four is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the reciprocal of impedance. जो इम्पीडेंस होता है एसी सर्किट का उसका रेसिप्रोकल ये चार ऑप्शन में से कौन सा है, कंडक्टेंस है या ससेप्टेंस है या एडमिटेंस है या रिएक्टेंस है। तो देखो जो इम्पीडेंस होता है उसका रेसिप्रोकल होता है admittance. Option number three is the correct answer. तो देखो ये इम्पीडेंस क्या होता है, जैसे हमारा डीसी सर्किट में रजिस्टर का काम क्या होता है ना, करंट को अपोज करना। तो डीसी में सिर्फ रजिस्टर ही होता है जो करंट को अपोज करता है। लेकिन एसी में क्या होता है ना, एसी में रजिस्टर तो करंट को अपोज करता है, उसके बाद इंडक्टिव रिएक्टेंस भी करंट को अपोज करता है और कैपेसिटिव रिएक्टेंस भी करंट को अपोज करता है। तो ये तीनों मिलकर क्या करते हैं ना, एसी सर्किट में करंट को अपोज करते हैं। तो ये तीनों मिलकर क्या होता है, इसको हम कहते हैं इम्पीडेंस कहते हैं। तो ये इम्पीडेंस का फॉर्मूला क्या है ना, इम्पीडेंस is equal to जो रजिस्टर है उसका स्क्वायर प्लस ये जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है, inductive reactance minus capacitive reactance XC का स्क्वायर होल स्क्वायर का होल रूट ओवर, ये होता है इम्पीडेंस का फॉर्मूला। और ये इसका काम क्या है ना, एसी सर्किट में करंट को अपोज करना। इसका यूनिट क्या है, ओम है। जैसे रजिस्टर का यूनिट भी ओम है तो इम्पीडेंस का यूनिट भी ओम है। तो उसका रेसिप्रोकल कौन है, एडमिटेंस है। इसका यूनिट क्या है, इसका यूनिट मो है। तो इसीलिए जो रेसिप्रोकल ऑफ इम्पीडेंस होता है वो होता है admittance. Option number three is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the function of filter circuit. जो फिल्टर सर्किट होता है उसका काम ये चार ऑप्शन में से कौन सा है। पहला देखो, जो फिल्टर सर्किट उसका काम एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, या डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, या पल्सेटिंग एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, या पल्सेटिंग डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। तो इसका आंसर होगा जो फिल्टर सर्किट होता है वो पल्सेटिंग एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। Option number three is the correct answer. तो कैसे होता है देखो, जब हम एसी को, एसी को कौन डीसी में कन्वर्ट करता है ना, एसी को रेक्टिफायर डीसी में कन्वर्ट करता है। लेकिन ज-, जो रेक्टिफायर एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है वो डीसी प्योर डीसी नहीं होता है, उसमें कुछ एसी रहता है। उसको ये जो डीसी के साथ जो कुछ एसी रहता है उसको हम क्या कहते हैं ना, पल्सेटिंग एसी इसको कहते हैं। तो जो रेक्टिफायर का आउटपुट मिल गया वो होता है पल्सेटिंग एसी। तो ये जो पल्सेटिंग एसी है इसको फिर हम क्या करते हैं ना, फिल्टर सर्किट में एंट्री करते हैं। फिल्टर सर्किट का काम क्या है ना, जो पल्सेटिंग एसी था उसमें जितना एसी कंपोनेंट था सबको रेक्टिफायर करके प्योर डीसी आउटपुट देता है। तो इसीलिए जो फिल्टर सर्किट होता है उसका काम क्या है ना, पल्सेटिंग एसी जो हमारा रेक्टिफायर से निकलता है उसको फिर से फिल्टर सर्किट फिल्टर करके डीसी में कन्वर्ट करता है। Option number three is the correct answer. Then next question देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the polarity of interpole. जो हमारा इंटरपोल होता है डीसी जनरेटर में इंटरपोल होता है उसका पोलैरिटी वो नॉर्थ पोल है या साउथ पोल है, हम कैसे जानेंगे ना। As like as ahead of the pole, उसका आगे देखो, मान लो ये हमारा एक क्या है ना डीसी जनरेटर है, उसका मान लो ये हमारा साउथ पोल हो गया और ये हमारा नॉर्थ पोल, ये मेन, ये दोनों मेन पोल है। तो इंटरपोल कहाँ पर कनेक्शन होता है ना, दो मेन पोल के बीच में जो छोटा सा पोल होता है उसको हम कहते हैं इंटरपोल। इधर भी होता है, इधर भी होता है। तो ये जो ये इंटरपोल और इस इंटरपोल का पोलैरिटी, ये नॉर्थ पोल होगा या साउथ पोल होगा, और ये नॉर्थ पोल होगा या साउथ, साउथ पोल होगा, हम कैसे डिसाइड करेंगे। तो देखो as like as ahead of the pole, ये जो पोल है उसके सामने जो पोल है इस पोल के मुताबिक होगा, या उसके ये जो पोल है इसके पीछे बिहाइंड में जो है उसके मुताबिक होगा, या ये कि उसका आगे वाला पोल या पीछे वाला पोल किस पर डिपेंड नहीं करता है, या ऑल ऑफ द अबव। तो देखो जब मान लो ये जो हमारा डीसी जनरेटर ये घूमता है कुछ इस डायरेक्शन में घूमता है, तब क्या होता है, अगर ये पोल, इस पोल का पोलैरिटी क्या होगा ना, उसका सामने वाला जो पोल होता है ये साउथ पोल है तो ये हमारा साउथ पोल होगा। तो ये कुछ इस डायरेक्शन में घूमता है, तो ये और एक इंटरपोल है, तो इसका पोलैरिटी क्या होगा ना, इसके आगे कौन है नॉर्थ पोल, तो इसका नाम होगा नॉर्थ पोल, इसका होता है साउथ पोल। तो ऑप्शन कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा ना, जो इंटरपोल होता है उसका polarity ahead of the pole, उसके सामने जो पोल होता है उसका जो पोलैरिटी होता है वही पोलैरिटी होता है। तो इसलिए option number one is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of generator is always start with load. देखो ये तो चार फोर टाइप ऑफ जनरेटर है, इनमें से कौन सा जनरेटर को हमेशा लोड के साथ ही स्टार्ट किया जाता है, बिना लोड में स्टार्ट नहीं किया जाता है? सीरीज जनरेटर को, या शॉर्ट जनरेटर को, या डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर को, या क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर को। देखो जो हमारा सीरीज जनरेटर होता है उसको हमेशा लोड के साथ ही स्टार्ट किया जाता है, क्योंकि अगर हम बिना लोड में डीसी सीरीज जनरेटर को स्टार्ट करेंगे तो इसका स्पीड डेंजरस स्पीड होगा, वेरी हाई स्पीड होगा, जिसे यह डीसी जनरेटर डैमेज हो सकता है। तो इसीलिए option number one is the correct answer. जो डीसी सीरीज जनरेटर होता है उसको हमेशा स्टार्ट करने के टाइम लोड के साथ ही स्टार्ट किया जाता है। देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in DC generator which type of winding is use for high current. देखो जब हमें हाई करंट की ज़रूरत होता है तो हम ये चार में से कौन सा टाइप ऑफ वाइंडिंग का यूज करते हैं? लैप वाइंडिंग को यूज करते हैं, या वेव वाइंडिंग को यूज करते हैं, या दोनों लैप और वेव को यूज करते हैं, या ना ही को, कोई भी ना ही लैप को ना ही वेव वाइंडिंग को यूज करते हैं। तो देखो जब हमें हाई करंट का यूज करना पड़ता है तब क्या करते हैं ना, lap winding, very very important. जो लैप वाइंडिंग होता है वो लो वोल्टेज और हाई करंट के लिए यूज किया जाता है। याद रखो जो लैप वाइंडिंग होता है उसको हम लो वोल्टेज और हाई करंट के लिए यूज करते हैं, और जो वेव वाइंडिंग होता है उसको हम हाई वोल्टेज और लो करंट के लिए यूज करते हैं, याद रखना। तो क्वेश्चन में क्या है, हाई करंट, तो हाई करंट मीन्स ये जो लैप वाइंडिंग होता है, option number one is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है earthing electrode are connected in dash. देखो जो हमारा अर्थिंग के टाइम जो इलेक्ट्रोड होता है उसको हम ये सीरीज में कनेक्शन करते हैं, या पैरेलल में कनेक्शन करते हैं, या स्टार कनेक्शन करते हैं, या डेल्टा कनेक्शन करते हैं। देखो जो अर्थिंग का काम क्या होता है ना, जब किसी सर्किट में फॉल्ट होता है उसको उसका जो एक्स्ट्रा फॉल्ट करंट होता है उसको के अर्थिंग के अर्थिंग क्या करता है ना, अर्थ को फ्लो करता है, जो एक्स्ट्रा करंट होता है वो अर्थ को फ्लो करता है। अगर इसका जो अर्थ होता अर्थिंग वायर या अर्थिंग इलेक्ट्रोड होता है उसका अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो ये जो फॉल्ट करंट है आसानी से अर्थ तक ये करंट नहीं आ सकता है। तो ये जो अर्थिंग इलेक्ट्रोड होता है इसका रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए ना, as as per as possible as कम होना चाहिए, जितना हो सके उतना कम होना चाहिए। तो कौन सा कौन सा कनेक्शन में हमारा रेजिस्टेंस कम होता है, सीरीज सीरीज अगर रजिस्टर को हम सीरीज में कनेक्शन करेंगे तो रेजिस्टेंस कम होगा या पैरेलल में कनेक्शन कम होगा, क्योंकि जब तो option number two is the correct answer. जब हम रजिस्टर दो रजिस्टर को पैरेलल में कनेक्शन करते हैं तो उसका रेजिस्टेंस कम होता है, इसीलिए जो अर्थिंग इलेक्ट्रोड होता है उसको हम पैरेलल में कनेक्शन करते हैं, जिससे क्या होता है ना उसका रेजिस्टेंस कम होता है। तो option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the purpose of using salt and power powder charcoal in earthing is dash. देखो जब हम अर्थिंग करते हैं तब क्या करते हैं ना, सॉल्ट सॉल्ट और चारकोल को यूज किया जाता है अर्थिंग में। क्यों किया जाता है, देखो और चार ऑप्शन है, इनके रेजिस्टेंस को इंक्रीज करने के लिए हम सॉल्ट को और चारकोल को यूज करते हैं, या रेजिस्टेंस को डिक्रीज करने के लिए करते हैं, या गुड लुकिंग के लिए करते हैं, या नन ऑफ द अबव। देखो जब हम अर्थिंग करते हैं तो उस टाइम क्या करते हैं ना, सॉल्ट और चारकोल को यूज करते हैं, क्योंकि रेजिस्टेंस को डिक्रीज करने के लिए। Option number two is the correct answer. Resistance जितना कम होगा उतना आसानी से फॉल्ट करंट अर्थ की तरफ फ्लो होगा, तो इसीलिए option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if inductive reactance of a circuit greater than capacitive reactance then circuit is dash. देखो किसी भी सर्किट में अगर क्या होगा ना, इंडक्टिव रिएक्टेंस, इंडक्टिव रिएक्टेंस का वैल्यू क्या होगा ना, ज़्यादा होगा, ग्रेटर देन होगा किससे ना, कैपेसिटिव रिएक्टेंस से ज़्यादा होगा। उस टाइम उस कंडीशन उस सर्किट को हम क्या कहेंगे, लीडिंग सर्किट कहेंगे या लैगिंग सर्किट कहेंगे या न्यूट्रल कहेंगे या नॉन ऑफ द अबव। तो देखो यह इंडक्टिव रिएक्टेंस है, इंडक्टिव मीन्स इंडक्टेंस, इंडक्टेंस का क्या काम क्या होता है ना, ये लैगिंग पावर फैक्टर के लिए काम करता है। जब किसी सर्किट में इंडक्टर का कनेक्शन होता है उस सर्किट में क्या होता है ना, वो लैगिंग पावर फैक्टर होता है। तो इसीलिए इस, इस सर्किट में इंडक्टिव रिएक्टेंस का वैल्यू ज़्यादा है, तो ये भी होगा ऑप्शन नंबर टू लैगिंग होगा। तो option number two is the correct answer. अगर एक्सी कैपेसिटिव रिएक्टेंस ज़्यादा होता तो कैपेसिटिव सर्किट में कैपेसिटर का काम क्या है ना, लीडिंग करना, तो अब ये लीडिंग होता, लेकिन यहाँ पर इंडक्टिव रिएक्टेंस का वैल्यू ज़्यादा है, इसीलिए option number two is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the power factor of series resonant circuit. जो हमारा सीरीज रिजोनेंट सर्किट होता है उसका पावर फैक्टर ये चार ऑप्शन में से कौन सा है, 0.5 है या 1.2 है या 0.8 है या 1 है। तो देखो जो रिजोनेंट सर्किट होता है उसका, उसका जो पावर फैक्टर हमेशा 1 ही होता है। Option number four is the correct answer. क्योंकि देखो मान लो ये हमारा एक ये रजिस्टर है, ये इंडक्टर है और ये कैपेसिटर है, तीनों सीरीज में है। अगर इस सर्किट में ये जो इंडक्टर, ये इंडक्टर है, ये कैपेसिटर है, तो ये इंडक्टिव इंडक्टर का जो रिएक्टेंस है और इसका रिएक्टेंस दोनों अगर क्या होंगे ना, इक्वल बराबर होंगे, मीन्स इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस दोनों अगर बराबर होंगे तो उस कंडीशन में क्या होता है ना, इसको हम एक रिजोनेंस सर्किट कहते हैं। और रिजोनेंस सर्किट में क्या होता है ना, ये दोनों जो इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस दोनों बराबर हो गया तो सिर्फ कौन होता है, रजिस्टर रहता है, तो रजिस्टर का पावर फैक्टर कितना होता है, 1 होता है। इसीलिए रिजोनेंस सर्किट में जो पावर फैक्टर होता है वो हमेशा 1 ही होता है। Option number four is the correct answer. तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.